हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज क्लास बारह के लिए जो है तीन सौ सोलह जेड डब्ल्यू इस सेट को हल करते हैं। ये सेट जो है अंबेडकर नगर जिला का है। आ, ये मुझे उपलब्ध हुआ है। इसके पहले मैं चार सेट हल कर चुका हूँ। अगर आप नहीं देखे हैं तो Y A, Y B, Z Z ये सभी आ, भी देख लीजिए, वाई जे जो भी सेट हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूँगा, आप ज़रूर उन वीडियो को भी देख लीजिए। क्लास बारह में है तो आपको मिला लीजिए, और अगर नहीं है आपका सेट तब भी जानकारी के लिए देख लीजिए। ग्यारह में है तो जान लीजिए अगले साल कैसे पेपर आएगा। और इसके अलावा अलेवेंथ और ट्वेल्थ में नहीं है तो कोई भी कॉम्पिटिशनल एग्जाम हो उसमें इंटर का ग्रामर बहुत महत्वपूर्ण होता है, एस एस सी तक यही आते हैं, ठीक है। केवल लेवल उसका कठिन और सरल हो जाता है, तो इसीलिए जो है आप इसको ज़रूर देखिए और देखिए ग्रामर अगर मजबूत करना है तो इसमें अनसीन पैसेज और वर्ड पावर, सिंटैक्स सब कुछ शामिल है। पूरा ग्रामर मैं कंप्लीट कवर करूंगा, इसलिए शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। देखिए ये आपका पहला के पंद्रह मिनट जो है आपको पढ़ने के लिए दिए गए हैं। दो हज़ार तेईस का ये देखिए पेपर है तीन सौ सोलह जेड डब्ल्यू। अब यहाँ देखिए पहले सेक्शन ए देखते हैं कि आपका ये जो है अनसीन पैसेज, यहाँ से देखिए अनसीन पैसेज है, पढ़ पढ़ के जो है उस क्वेश्चन देना। Dis destruction of forest has a major impact on the improductivity of, ये पैराग्राफ है। तो देखिए मैं डायरेक्ट आपको क्वेश्चन पढ़ के इसका मैं आंसर बता दे रहा हूँ, क्योंकि ये शॉर्ट ट्रिक है, इस तरह से आप हल करोगे तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा पढ़ने में। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, what are the two disadvantages of destruction of forest. जंगलों के विनाश के दो हानियाँ क्या हैं। डिसएडवांटेज माने हानियाँ, एडवांटेज मीन्स लाभ होता है। तो दो हानियाँ क्या हैं, जब आप इसको पढ़ते चले जाएंगे तो मैं केवल उसका आंसर फैक्ट टू फैक्ट बता रहा हूँ। तो आपको कर देना है कि two disadvantages of the forest are, प्रश्न से जंगल के डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट आर, जंगल के विनाश की दो हानियाँ हैं। तो देखिए पहले हानि ये है कि सॉइल इरोजन है, ठीक है, मृदा का क्षरण होता है, ये चीज़ है। पढ़ते चले जाएंगे तो यहाँ यहाँ देखिए दिया गया destruction of forest has a major impact on the productivity of our croplands, ठीक है, मतलब जंगल के विनाश का बहुत ज़्यादा प्रभाव फसल के भूमि की जो है उत्पादकता पर पड़ा पड़ा है। This happens in two ways, यह दो तरह से होता है। पहला है सॉइल इरोजन, मृदा क्षरण, करें कि मृदा क्षरण जो है increases the manifold and the soil literacy gets waste. तो ज़्यादा इतना डिटेल नहीं करना, केवल आपको बता दें दो क्या डिसएडवांटेज, मतलब सॉइल इरोजन माने मृदा का क्षरण, मिट्टी का कटाव होता हो जाता है। जब जंगल नहीं रहेंगे, पेड़ पौधे रहते हैं तो मिट्टी जो है कटती नहीं है, जैसे सड़क के किनारे या नहर के किनारे। तो ये पहला ये होगा। अब देखिए आगे यहाँ भी अभी दिया गया कि but equally important the impact of shortage of firewood. और दूसरा क्या प्रभाव पड़ता है, मतलब कि शॉर्टेज ऑफ फायरवुड, फायर मतलब आग, वुड माने लकड़ी, आग लगने मतलब से अग्नि के लिए जो लकड़ियाँ हमको मिलती है बन, मतलब कि जंगल से, उनकी भी शॉर्टेज माने कमी हो जाती है। तो ये भी मतलब हानि होगा, जब बन नहीं रहेंगे तो भाई लकड़ी नहीं मिलेंगी हमको, वनों से जो लकड़ी मिलती है अग्नि जलाने के लिए मतलब ईंधन के लिए, तो ये फायर रिड्यूस करते हैं, ईंधन के लिए लकड़ी की कमी हो जाती है। तो इस तरह से ये दो डिसएडवांटेज हैं। आपको क्या करना है, soil erosion and shortage of fire. तो इस तरह से आपको लिख देना था कि two advantages of the destruction of forest are, उसके बाद आपको पहले लिख देना था सॉइल इरोजन, सॉइल इरोजन बता देना है पहला मतलब मृदा क्षरण, एंड दूसरा करके बता देना है आपको शॉर्टेज ऑफ फायर वुड, जो यहाँ दिया गया है शॉर्टेज ऑफ फायर वुड। ठीक, आई होप समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। अगर ये मतलब सटीक आंसर इतना ही आपको लिखना था, बाकी अगर स्टूडेंट्स अगर आप लोग भी पूरा लिख दिए हैं कि सॉइल इरोजन इंक्लूडेड या पूरा शुरू से लास्ट तक यहाँ तक लिख दिए हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको नंबर तो मिल ही जाएगा, लेकिन फालतू लिखने की ज़रूरत नहीं थी। ये फैक्ट टू फैक्ट इस तरह से बताएंगे तो तीन के तीनों नंबर पाएंगे, एक भी नंबर आपका कटेगा नहीं। बाकी नहीं तो आपका एक नंबर कट सकता है, दो भी मिल सकता है। तो इस तरह से भी आपको लिखना चाहिए। तो जो आप चाहे जिस तरह से लिखे हैं, अगर लिखे होंगे तो नंबर मिलेगा आपको, लेकिन मैं एकदम फैक्ट टू फैक्ट बता रहा हूँ। What are the major sources of cooking energy? Cooking energy मतलब भोजन पका, पकाने की जो एनर्जी में ऊर्जा होती है, शक्ति होती है, पावर होती है, तो उसका मुख्य स्रोत क्या है? कुकिंग, कुकिंग एनर्जी का मुख्य स्रोत क्या है? तो अब देखिए यहाँ पढ़ते चले जाएंगे तो मेजर एनर्जी अभी मिलेगा। अब देखिए इस तरह से इसमें क्या होता है कि ट्रिक हम देखते हैं कि मतलब कि disadvantage of destruction of destruction of forest, देखिए की वर्ड हो गया, तो इसके डिसएडवांटेज हानि है, तो कहीं भी डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट शुरू में आ गया तो वहाँ से हम पढ़ के इसका आंसर निकालें। दूसरा सोर्स ऑफ कुकिंग एनर्जी आ गया, major source of cooking energy, तो ये आपका की वर्ड है। What are क्या है तीसरे, तो major source of cooking energy पढ़ते चलिए, जहाँ मिल जाएगा जान लीजिए वहीं इसका आंसर मिल जाएगा। देखिए यहाँ आपको नहीं मिल रहा है तो आगे देखते हैं। When firewood becomes scarce, of people begin to burn cow dung and, and crop, uh, wastage. In many places of our country, cow dung and crop wastage are the major source of cooking energy. देखिए मिल गया ना। तो इसी तरह से आपको खोजना है कि वर्ड को मैच करना है, कीवर्ड को यहाँ से। यहाँ देखिए दिया ना गया, in many places of our country, हमारे देश के कई स्थानों में काउ डंग माने गाय का गोबर and cow waste and crop waste और फसल का जो वेस्ट मतलब नष्ट की गई सामग्री है, जैसे मतलब पुआल है, ये सब उसके आ, जो सरसों का पीटा जाता तो उसके बाद जो निकलता है, ये सभी मतलब वेस्ट जो भी है, ठीक है, गाय का गोबर और फसल का जो वेस्ट मटेरियल होता है, सूखा भाग होता है, मतलब कि उसमें से जलाने के लिए काम आता है, are the major source of cow dung of cooking energy. ये कुकिंग एनर्जी का मतलब भोजन पकाने के लिए जो है ये मुख्य स्रोत है। भोजन पकाने के लिए जो कुकिंग एनर्जी किसको कहा गया, भोजन पकाने के लिए जो ईंधन है उसका मुख्य, उसी को कुकिंग एनर्जी कहा गया, कुकिंग एनर्जी का मुख्य स्रोत है। तो आपको देखिए कंफर्म हो गया ना कौन कौन सा मुख्य स्रोत है। यहाँ पूछा गया what are the major sources, क्या है मेजर सोर्सेज, मतलब एक से ज़्यादा सोर्स बताना। तो आपको देखिए यहाँ दिया भी गया है, दो बताया गया है, काउ डंग एक हो गया, क्रॉप वेस्टेज दो हो गया, are the major source of cooking energy. बस आपको केवल फैक्ट टू फैक्ट इतना ही लिखना था, नहीं तो अगर आप पूरा यहाँ से लिख दिए, इन मेनी से लिख दिए होंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फैक्ट टू फैक्ट आंसर यही इतना ही आपको बताना था, तीन के तीनों नंबर मिल, मिल जाता आपको। अगला है what is the impact of technology on the green revolution on the soil. मंदे में मृदा पर जो है हरित क्रांति की तकनीकी का क्या प्रभाव पड़ा है, ठीक है। तो देखिए आप यहाँ क्या पढ़ोगे, आप the impact of technology on the green revolution on soil, ये आपको पढ़, पढ़ेंगे जहाँ मिलेगा तो वहीं से आपको आंसर लिख देना था। तो यहाँ पढ़ते जाएँगे, देखिए यहाँ पढ़ेंगे इन एडिशन टू दिस, इसके अतिरिक्त तो आपको यहाँ से नहीं लिखना the technology of green revolution of technology of growing high, high yielding varieties in a limited diet of chemical fertilization such as nitrogen, phosphorus and potash. The total biomass production goes up and so does the drain of the nutrition of the soil. ये देखिए इसका आप, आपका जो है यहीं से आपको ठीक आंसर आपको यहाँ मिल जा रहा है, ठीक है ना। यहाँ तक आप सॉइल तक आप आराम से लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप थोड़ा इसको शॉर्ट में भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्वेश्चन क्या है आपका, how can the soil be enriched, मिट्टी कैसे समृद्ध हो सकती है। तो आप देखिए इसके लिए सटीक आपको आंसर तो मिलेगा नहीं, थोड़ा सा समझदारी से आपको लिखना पड़ेगा मिट्टी कैसे समृद्ध हो सकती है, मतलब मिट्टी की शक्ति को कैसे बना बढ़ाया जा सकता है, है हमारे लिए ज़्यादा फर्टिला-, फर्टाइल कैसे हो सकती है। तो अब देखिए मिट्टी समृद्धि इस तरह से हो सकती है। तो पहली बात तो देखिए दिया गया है डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, जो जंगल का विनाश हो रहा है तो उससे मिट्टी तो समृद्ध होगी नहीं, तो इसको रोकें, रोकें हम, पहली बात तो ये है। और दूसरी बात देखिए सॉइल इरोजन, मृदा का जो क्षरण हो रहा है, तो क्षरण होगा तो मिट्टी कैसे समृद्ध होगी, तो इसको भी हमको रोकना पड़ेगा। तो हमको कुछ नहीं करना है कि मतलब कि बता दीजिए कि, आ, द हाँ soil can be enriched by preventing, ठीक है, माने रोक करके, P R E V E N T I N G, मिट्टी समृद्ध हो सकती है रोक लगा करके, किस पे, बाय प्रिवेंटिंग, और उसके बाद लिख देना आपको क्या करना है, the destruction, the destruction of forest लिख देना एंड सॉइल इरोजन, यही इसका आंसर हो जाएगा। शॉर्ट में जो है फैक्ट टू फैक्ट यही आंसर होगा, बाकी आप अपने हिसाब से लिखे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखिए the which word in the passage mean effect, passage में किसका अर्थ है इफेक्ट, इफेक्ट माने होता है प्रभाव, तो पैसेज में से आपको बताना प्रभाव की अंग्रेजी। तो देखिए प्रभाव की अंग्रेजी शुरू में हम लिखा मेजर इम्पैक्ट माने, अ, बड़ा प्रभाव, तो if impact मतलब इफेक्ट मीन्स इम्पैक्ट, यही लिख देना आपको, ठीक है।
अगला है which word in the passage opposite of minor, opposite of minor लिख देना, तो अपोजिट माने बिलो, माइनर माने छोटा होता है, माइनर मीन्स नाबालिग भी होता है, जिनकी संख्या जो छोटे रहते हैं नाबालिग कहते हैं, तो माइनर मीन्स छोटा, मेजर मीन्स बड़ा होता है। तो माइनर का अपोजिट क्या हो, मेजर आपको मिल जा रहा है इंपैक्ट के पहले, बस यही लिख देना है। तो opposite of minor is major. अगला आपका था what does the phrase biomass means in the passage, passage में बायोमास का क्या मतलब है, ठीक है। तो बायोमास का मतलब आपको बता देना है कि देखिए बायोमास मास मतलब क्या होता है कि बायोमास इज ऑर्गेनिक, इसका आंसर मैं बोल दे रहा हूँ, ये ऑर्गेनिक होता है, जो जैविक होता है, जैव विविध, ठीक है, जैव विज्ञान होता है, तो उसी को से रिलेटेड ये है बायोमास, ठीक है, जैविक, जैविक को बायोमास कहते हैं। तो आप, आप इसको आराम से लिख दीजिए कि इसका फ्रेज, फ्रेज का मीनिंग बताना है, मीन इन द पैसेज, मान पैसेज में बायोमास आया है तो उसका क्या फ्रेज माने शब्द समूह, ये शब्द समूह है, इसका क्या मीन माने अर्थ है। तो पैसेज से अर्थ नहीं देना, आपको अपने हिसाब से लेना, ये बताया कि पैसेज में आया है। तो अब इसका मैं आंसर बोल दे रहा हूँ, आप ऐसे लिख देंगे, ठीक है, इसका English में अर्थ लिखना है तो आप लिख देंगे बायोमास, ये पहले बायोमास यहाँ से लिख लीजिए, उसके बाद इज ऑर्गेनिक, ठीक है। बायोमास कैसा होता है, ऑर्गेनिक होता है, जैविक होता है, जीवों से संबंधित होता है, ठीक है ना। मीनिंग, उसके बाद लिख देना मीनिंग, मतलब इसका अर्थ इट इज, मीनिंग माने अर्थ, यह अर्थ होता है, meaning it is made of, made of, ठीक है, यह जो है मेड ऑफ बना होता है मटेरियल, ऐसी सामग्री से बना होता है दैट कम्स, जो आती है फ्रॉम लिविंग सजीव ऑर्गेनिज्म, ठीक है, ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म मतलब जीव, ठीक है, ऐसे सजीव जीवों से जो आती है, जो, जो सजीव जीवों से आती हैं, सच एज, जैसे, जैसे एग्जांपल बता दूं किन से आती है ताकि कन्फर्म हो जाए इसका मतलब, as such as plants and animals, ठीक है, यही इसका अर्थ है, ठीक, जैसे पौधे और एनिमल्स माने प्राणी। तो इस तरह से इसका मतलब हो गया। आई होप समझ में आ गया होगा इस आपका जो है अनसीन पैसेज। जब चलिए सेक्शन बी में चलते हैं। तो सेक्शन बी में देखिए क्या क्या है। पहले तो सौ से डेढ़ सौ वर्ड में आपको निबंध लिखना है। निबंध में तीन निबंध है। पहला India and agricultural country, Bharat एक खेतिहर देश है, यानी खेती करने वाला कृषक सम, किसान, किसान, किसानी से संबंधित देश है, कृषक संबंधित देश भारत, ठीक है, खेती करने का देश है, यहाँ ज़्यादा खेती बाड़ी होती है। दूसरा वेज एंड, तो इसमें आपको एग्रीकल्चर से रिलेटेड बातें लिख देना। भारत में किसानों की संख्या बता दीजिए कि सेवेंटी वन परसेंट से ज़्यादा है, सत्तर परसेंट से ज़्यादा किसान हैं यहाँ पर, ये सब पूरा बात बता देना। गेहूँ, धान, ये सब जो भी फसलें हैं पंजाब की, हरियाणा की, उत्तर प्रदेश की, सभी जगह की आप बता सकते हो, ठीक है। किसानों से रिलेटेड जो सरकारी योजनाएं चला रहे हैं सब इसको भी लिख सकते हो।
अब देखिए आगे way ways and measures to eradicate dowry system. यहाँ डाउरी सिस्टम देखिए आया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था, पहले सब सब चर्चा किया गया था, आपको बताया गया था। डाउरी दहेज प्रथा को वे माने तरीके, मेजर्स माने उपाय, और इरेडिकेट माने होता है उन्मूलन करना, समाप्त करना। दहेज प्रथा के उन्मूलन के तरीके और उसके लिए उठाए गए कदम या उपाय। तो ये चीज़ डाउरी सिस्टम के बारे में लिखना। दहेज प्रथा, जो दहेज प्रथा आजकल समाज में ज़्यादा मतलब लोग दहेज लेते हैं, उसके बारे में आपको लिखना है, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसकी बुराइयाँ क्या क्या हैं, ये सब बता देना आपको, ठीक है। और अगला है free and fair print and electronic media, ठीक है, स्वतंत्र और सुंदर या अच्छा print and electronic media need of the time, समय की ज़रूरत है। फ्री एंड फेयर प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ये समय की ज़रूरत है, इसके बारे में लिखना है। तो ये तीन था, तीन में से चाहे जो आप डायरेक्ट सिस्टम के बारे में लिखो, एग्रीकल्चर कंट्री के बारे में लिखो, या मीडिया के बारे में लिख ले, लिख दीजिए, ठीक है, मीडिया के बारे में लिखना है, किसी एक के बारे में आपको लिख देना था। और दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है, write letter to the editor of a news national daily expressing your concern against unfair practices in competitive examination. अपने संपादक को एक पत्र लिखो, नेशनल डेली राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र के संपादक को एक पत्र लिखो, एक्सप्रेसिंग उनसे यह व्यक्त करो योर कंसर्न आपकी चिंता, अगेंस्ट माने खिलाफ या विरुद्ध, अनफेयर माने अनुचित, प्रैक्टिसेस माने प्रथाएँ या अभ्यास भी होता है, इन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस माने प्रतियोगी परीक्षाओं, प्रतियोगी परीक्षाओं में अनुचित प्रथाओं या अनुचित व्यवस्था, प्रैक्टिस माने प्रथा व्यवस्था, अनुचित व्यवस्था के विरुद्ध अपनी चिंता को व्यक्त करते हुए राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखो। कुल मिला के इसमें क्या क्या लिखना है ये बताना है कि टू द एडिटर करके आप ऐसे नेशनल डेली, ठीक है, लिख देना, अपनी न्यूज़पेपर का नाम लिख देना, उसके बाद जिले का नाम लिख देता है, जौनपुर या सुल्तानपुर जैसे लिखे हैं या अम्बेडकर नगर। उसके बाद जो है आपको करना था अपने मैटर को बता देना कि आजकल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बहुत सारे जो है अनफेयर प्रैक्टिसेज हो रहे हैं, मतलब अनुचित साधन, यहाँ अनफेयर प्रैक्टिसेज का अगर सही अर्थ देखा जाए तो अनुचित साधन जो हो रहे हैं। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सुनते हैं पर्चा लीक हो जाता है, पेपर आउट हो जाता है, तमाम सब बातें, नकल पकड़ाए गए, मुन्ना भाई पकड़ाए गए, ये सभी मतलब नकल माफिया जो थे इन, इनके बारे में पकड़ा रहे हैं तो लोग पढ़े लिखे लोगों को अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही है, अनुचित साधन का प्रयोग करके पा रहे हैं। तो इसके बारे में आपको ये बताना है कि अपने नेशनल डेली में जो है यानी राष्ट्रीय दैनिक समाचार पत्र में इस प्रकाशित कर दीजिए जो भी मतलब मैटर है, तो इससे ताकि और लोग जो है जो, जो रिस्पॉन्सिबल उन जान सके कि हाँ क्या कमियाँ आती है, कहाँ कहाँ से दिक्कत है, जो उसके लिए गल, गलती कर रहे हैं उनको पकड़ा जाए और उनको सज़ा दिया जाए, तो इसके लिए आपको निकलवाना। लास्ट में आपको योर्स ट्रूली करके एक्स वाई जेड लिख देना, या फिर write letter to the principal of your college requesting him to arrange the ठीक है, cocurricular activities as regular intervals, ठीक है, को क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़ आप पर रेगुलर इंटरवल मतलब नियमित अंतराल पर को क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़ की व्यवस्था के लिए जो है कॉलेज के प्रिंसिपल को प्रार्थना पत्र लिखना है। दोनों में से किसी एक के बारे में ही लिखना है। आप एडिटर वाला पहले ही बताया गया था आपको, मोस्ट इंपॉर्टेंट कोई ना कोई जरूर आएगा। तो चलिए देखिए आगे, एडिटर से रिलेटेड आप चैनल पे हमारे अपलोड भी हैं, आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा आपको, आपके लेटर अपलोड है। अगला देखिए सेक्शन, हाँ अब यहाँ सी में आ जाते हैं, ग्रामर पोर्शन पर आते हैं, तो जो कि आपको सॉल्व करा रहे हैं। तो ग्रामर पोर्शन में देखिए आपका ऑब्जेक्टिव टाइप है, पाँच क्वेश्चन है, दो दो नंबर के हैं, तो इसको देख लेते हैं, जो कि हर एग्जाम के लिए यूजफुल होंगे। One who does not believe in the existence, existence of God is called. एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता उसके क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं एथीस्ट कहते हैं। एथीस्ट माने होता है नास्तिक, ठीक है, क्या कहते हैं हिंदी में? नास्तिक, जो भगवान में विश्वास नहीं करे नास्तिक। एक बात ध्यान देना, एथीस्ट का अगर अपोजिट पूछ लेगा ना तो थीस्ट हो जाएगा। थीस्ट, थीस्ट क्या है? आस्तिक की अंग्रेजी है। यही प्रश्न ऐसे भी पूछता है, a person who believe does not हट के बिलीव्स कर देगा, बिलीव्स कर देगा तब थीस्ट हो जाएगा आस्तिक, नहीं तो डज not है तो एथीस्ट। इसमें ट्रिक ये लगी कि ए मतलब होता है नॉट, इसमें जो ए है, ए माने नॉट होता है, नहीं, जैसे सुर के पहले आ लगा देंगे आसुर उल्टा हो जाएगा, तो उसी तरह से यहाँ थीस्ट के पहले ए लगा देंगे तो उसका उल्टा हो जाएगा, आस्तिक उल्टा नास्तिक हो जाएगा। और थीस्ट शब्द बना है थियो से, थियो मीन्स होता है गॉड या रिलीजन, जो गॉड या रिलीजन विश्वास न करे उसको एथिस्ट कहते हैं। इस तरह से ये शब्द बना। अगला है फ्रेज। फ्रेज माने act upon means, act upon मतलब किसी के सलाह के अनुसार काम करना। तो इसका जो है आंसर होगा टू फॉलो सजेशंस, किसी के फॉलो सजेशन माने सुझाव को मानना, तभी तो उसके अनुसार काम करेंगे, ठीक है। बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं एडवाइस से, एडवाइस लेकिन एडवाइस में होता है सलाह देना, तो किसी के अनुसार काम करना नहीं, सलाह देना होता है। तो यह इसलिए करेक्ट आंसर आपका फोर है। सिनोनिम्स ऑफ कंट्रोवर्सी, कंट्रोवर्सी माने विवाद होता है, झगड़ा विवाद कोई हो जाता है, कंट्रोवर्सी चल रही है, तो डिस्प्यूट माने विवाद होता है या झगड़ा होता है, ठीक है ना। अगला है एंटोनिम्स ऑफ बेटर, बेटर माने अधिक अच्छा, तो वर्स माने अधिक खराब, कंपैरेटिव डिग्री का है एंटोनिम कंपैरेटिव डिग्री में ही होगा तो वर्स होगा। वैसे भी ट्रिक जाना कि ये कंपैरेटिव डिग्री है तो कंपैरेटिव डिग्री वर्स ही है, तो ये तो सुपरलेटिव डिग्री, ये तो दोनों पॉजिटिव डिग्री हो नहीं सकते। वर्स माने अधिक खराब, बेटर माने अधिक अच्छा। Sardar Patel was one of the greatest man of India, तो इसमें कहना है कि which word in the sentence has an error, गलती पैदा किस पार्ट में गलती है। तो देखिए वन ऑफ के बाद हमेशा प्लूरल नाउन आता है, वन ऑफ के बाद ग्रेटेस्ट एडजेक्टिव, ये नाउन प्लूरल आना चाहिए, मैन आना चाहिए, लेकिन ये मैन आ गया तो इसलिए इसमें क्या है, गलती है।
Change any one of the following into in, in indirect speech. Indirect बनाना है। Sita said to Rita are you well, Sita said to Rita, तो पूछ रही है तो इसलिए आस्क्ड हो जाएगा, आस्क्ड रीता, उसके बाद इफ़ लगा देना फर्स्ट टाइप ना, तो फिर यू को रीता के अनुसार बदलेंगे तो सी हो जाएगा, आर का सी के साथ वाज लगता है इसलिए वाज हो जाएगा, पास्ट में बदलोगे तो सी वाज, वेल का वेल ही रहेगा, तो हो जाएगा Sita asked Rita if she was well. अगला देखिए एक ही करना है आपको पाँचों में, लेकिन मैं आपको एक के अलावा सब और भी बता दे रहा हूँ जानकारी के लिए, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, सभी की जानकारी हो जाए। The shopkeeper said to me do not stand in front of my shop. दुकानदार ने मुझसे कहा मेरी दुकान के सामने मत खड़े हो, तो सीधी सी बात मना कर रहा है तो फॉरवर्ड हम करते हैं। The the shopkeeper forbade me, अब फॉरवर्ड के साथ हम do not को हटा के केवल टू लगा दें, to stand in front of my का क्या कर देंगे his shop, ठीक है ना। तो इस तरह से फॉरवर्ड करने पर टू केवल लगता है, माई के शॉपकीपर अनुसार हिज कर देंगे, ठीक है, टू स्टैंड से लेके जोड़ देंगे। या फिर मतलब कि अगर एडवाइस्ड या आर्डर से बनाते हैं तब do not को not to में बदल देते हैं, इस तरह से। अगला है combine any one of the following as directed. Compound बनाना पहला वाक्य जैसे निर्देश दिया गया वैसे करना। My friend is not intelligent, मेरा दोस्त बुद्धिमान नहीं है। My friend is not diligent, मेरा दोस्त परिश्रमी नहीं है। तो आप ऐसे कह दिए my friend is not हटा के कह दीजिए N E I T H E R, neither. My friend is neither intelligent, फिर यहाँ आप क्या कर देंगे नार करके डिलीजेंट, बस हो गया। नाइदर नार से बना दिया क्योंकि दोनों चीज़ नहीं है, नाइदर नार हो जाएगा। My friend is neither neither intelligent nor diligent, मेरा दोस्त ना तो बुद्धिमान है ना ही परिश्रमी है, हो गया। एक ही देखिए करना है, लेकिन मैं दोनों बता दे रहा हूँ जानकारी के लिए। दूसरा भी कॉम्प्लेक्स ही कहा, कॉम्प्लेक्स कहा दूसरा, पहला तो कंपाउंड कहा था। तो the question is too difficult to solve, तो the question is so difficult करेंगे, ठीक है। रिमूव टू वाले नियम से बना देंगे तो आराम से ट्रांसफॉर्मेशन भी आपका हो जाएगा, सिंथेसिस भी हो जाता है। The question is so difficult, प्रश्न इतना कठिन है, डिफिकल्ट के बाद हम फिर टू हटाते हैं सब्जेक्ट, यहाँ प्रश्न के लिए इट लगा देंगे, उसके बाद हम प्रश्न कर देंगे can, can not लगाते हैं प्रेजेंट टेंस में, it can not, उसके बाद हम बी भी लगा देंगे, तब सॉल्व का थर्ड फॉर्म सॉल्व कर देंगे, क्योंकि प्रश्न है तो किसी के द्वारा ही सॉल्व किया जाएगा, तो इसलिए पैसिव वॉइस में लिखा जा सकता है। The question is so difficult that it can not be solve, solved, प्रश्न इतना कठिन है कि इसे हल नहीं किया जा सकता। ये तरीका है। और एक तरीका अगर आप इसको चाहें तो अगर एक्टिव में ही बनाना चाहें तो पैसिव ना बनाना चाहें तो उसके लिए एक तरीका है, आप इट की जगह लिख दीजिए नो वन, नो वन कह दीजिए या नन कह दीजिए, बात एक ही हुआ। और तब हो जाएगा, अ, हाँ कैन सॉल्व इट हो जाएगा, तब, तब नॉट नहीं लिखा जाएगा, क्योंकि नन में नहीं का अंग्रेजी है तो नन कैन, तब भी, भी नहीं लिखा जाएगा, सॉल्व लिख दिया जाएगा। आप प्रश्न के लिए इट भी लगा सकते हैं, क्योंकि इस अकर्मक क्रिया है तो आप आराम से ऑब्जेक्ट ले सकते हैं। तो ऐसे भी कह सकते हैं the question is so difficult that none can solve it, कि कोई भी व्यक्ति इसे हल नहीं कर सकता। इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी का पैसिव वॉइस है कि it can not be solve, क्योंकि बाई नन या बाई एनी वन लिखा नहीं जाता, इसलिए दोनों सही है। इस तरह से जो किए हैं उनका हंड्रेड परसेंट सही है, दोनों में से चाहे जिस तरीके से। अब नन की जगह हाँ कुछ लोग वो, वो आ, मतलब कि ऐसे भी कर सकते हैं, वन भी लिख सकते हैं, लेकिन वन लिखेंगे तब कैन के साथ नॉट लिखना पड़ेगा, one can not solve it, ऐसे भी कर सकते हैं। प्रश्न इतना कठिन है कि व्यक्ति इसे हल नहीं कर सकता। या फिर वन की जगह आप वी लिखे हैं, we can not solve it, तब भी सही है आपका। इस, ये सारे तरीके सही है, ठीक है। अगला है change correct change any one of the following as directed. She did not help the poor man, वह गरीब आदमी की सहायता नहीं की। तो पैसिव वॉइस में हो जाएगा द पुअर मैन ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में द पुअर मैन वाज लगा देंगे not helped by her, the poor man was not help by her, गरीब आदमी की उसके द्वारा सहायता नहीं किया गया। फिर पैसिव वॉइस है complete this work at once, तो लेट से बना देंगे लेट, उसके बाद दिस वर्क ऑब्जेक्ट बना दीजिए दिस वर्क, उसके बाद बी लगा दीजिए, कंप्लीट का फिर कंप्लीटेड कर दीजिए, let this work be completed at once, ठीक है, इस तरह से हो जाएगा, let this work be completed at once. अब यहाँ देखिए आपका सिंटैक्स में से आ गया है correct any one of the following, किसी एक को सही करना, तो मैं दोनों को सही बत-, करके बता दे रहा हूँ। पहला माई हेयर इज ब्लैक, मेरे बाल काले हैं, तो यहाँ देखिए सारे बालों की बात किया जा रहा है, तो इसलिए इज नहीं लगेगा, यहाँ क्या लगेगा, इज दिया ही है, आर लगेगा, ठीक है। वैसे इज भी सही है क्योंकि, अ, एक्सीलेंट में ही दिया है कि his hair has turn grey, उसके बाल पक गए हैं, टर्न ग्रे में पक जाना या भूरा हो जाना। और यह जो है वाक्य लेकिन जो दिया गया है ये सेम टू सेम विद्या प्रकाशन की किताब आपके पास होगी अगर करंट जनरल इंग्लिश, तो उसमें दिया है सेम टू सेम वाक्य कि उसमें ये दिया है कि माई हेयर इज ब्लैक, इसका सही वाक्य दिया है कोष्टक में सारे बाल करके, मतलब सारे बाल क्या है काले हैं, देखिए यह ठीक है, इस तरह से, अ, मतलब कि दिया गया है, जैसे दिस हेयर इज लॉन्ग या बाल लंबा है, ठीक है। तो इस तरह से एक दिस, दिस लगा तो एक वचन हो जाएगा, तब हेयर इज लगा, लेकिन यहाँ माई हेयर सारे बालों की बात की जा रहा है, इंडिकेशन का ऐसे नहीं है कि एक बाल की बात की, इससे आर यहाँ लगा देंगे तो ये सही हो जाएगा। विद्या प्रकाशन किताब में सेम टू सेम वाक्य आर लगा कर ही दिया है, उसी हिसाब से इसको सही करना है। बाकी अगर ठीक है इज भी नहीं तो सही रहता है, इसमें कोई दोनों बातें हैं, लेकिन सही करने के लिए दिया है तो आर आप लगा देंगे कि इसका स्रोत जो है विद्या प्रकाशन किताब में दिया है, ठीक है। सेम टू सेम वाक्य यही भाई, यही वाक्य है।
अगला वाक्य है द रिच, हाँ rich man should help the poor. तो इसमें गलती क्या है कि मैन हटा दो, द लगा दो, क्योंकि एडजेक्टिव बहुवचन द लगा देने से द, द रिच माने हो जाता है अमीर लोग, the rich equal to rich man, rich के साथ मैन लगा के बहुवचन नहीं बनाया जाता, ठीक है। The rich should help poors में से ऐसा हटा दे, द पुअर्स, द पुअर माने होता है गरीब लोग, यानी अमीरों को गरीबों की मदद करनी चाहिए। अगला, अगला आपको देखिए one of the following words, pair of words. यहाँ दो जोड़ी शब्द दिए गए हैं, किसी एक जोड़ी को आपको क्या करना है, वाक्य में प्रयोग करके देख लेना, ठीक है ना। तो पहले कंप्लीमेंट देख लेते हैं। कंप्लीमेंट पहला वाला मन माने होता है पूरक, कंप्लीमेंट माने दूसरा होता है प्रशंसा, प्रशंसा या शुभकामनाएं या नमस्ते, ठीक है, या तारीफ। तो आप देखिए क्या है ये अभिवादन, ये सब होते हैं इसके अर्थ। तो कंप्लीमेंट मतलब के बता दीजिए कि पूरक के ऊपर वाक्य बन के there is a compliment in this sentence, इस वाक्य में एक पूरक है। इस तरह से कोई भी वाक्य बना सकते हैं। कंप्लीमेंट माने प्रशंसा या तारीफ या अभिवादन के शब्द, नमस्ते। तो please convey my compliment to your father, इसमें है कि कृपया अपने पिता से मेरी तरफ से नमस्ते बोल देना, अभिवादन बोल देना, कुछ भी कह सकते। फेयर माने क्या होता है, मेला, he is going to see fair, वह मेला देखने जा रहा है। फेयर मीन्स भाड़ा, तो what will be the fare, ठीक है, ऑफ मी, मेरा भाड़ा कितना होगा, what will be the fare to go to station, station जाने का भाड़ा क्या होगा। इस तरह से कुछ भी आप वाक्य बना सकते हैं। चलिए अब ट्रांसलेशन देख लेते हैं। ट्रांसलेशन देखिए यहाँ आया है। पहला वाक्य आपका, भूख और इंसान का रिश्ता जन्म से होता है। तो मैं इसका फटाफट सभी का आंसर बता दे रहा हूँ ताकि आप लोग मिला लें या नहीं किए हो तो जान लें। भूख और इंसान का रिश्ता जन्म से होता है, तो ट्रांसलेशन करने की ट्रिक क्या है, भूख और इंसान का रिश्ता जन्म से होता है। तो इसका अंग्रेजी होगा the relation between hunger and human being. The relation, रिश्ता का मतलब पहले द रिलेशन, द रिलेशन भूख और इंसान का मतलब भूख और इंसान के बीच जो रिश्ता होता है, बिटवीन इसमें लगेगा, सेंस इसमें छिपा हुआ है, बिटवीन आप नहीं लगेंगे, क्योंकि the relation between hunger and human, ठीक है, हंगर माने होता भूख, and human, human, human being हम लगा देंगे, ह्यूमन बीइंग माने तो मानव प्राणी, मतलब भूख और मानव प्राणी के बीच जो रिश्ता होता है उसे कहते हैं भूख और इंसान का रिश्ता। तो करेक्ट इसका ट्रांसलेशन इसी तरह से होगा, लेकिन अगर आप ऐसे लिख देंगे the relation of hunger and human तब भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आ, हाँ, जन्म से होता है, is from birth, is from birth, आपको बता दिए इसका the relation between hunger and human being is from birth, इसका करेक्ट मतलब कि ट्रांसलेशन है, लेकिन आप काम चलाओ लिखे हैं अगर the relation of hunger and human is from birth तो भी आपको नंबर मिल जाएगा। जन्म के साथ ही मनुष्य अपनी भूख भी साथ लेकर आता है, तो जन्म के साथ क्या अंग्रेजी होगा, along with birth, एलांग विथ बर्थ माने होता है जन्म के साथ, ठीक है, मतलब एलांग विथ माने होता है साथ साथ या साथ, तो एलांग विथ बर्थ जन्म के साथ, साथ ही, एलांग विद द बर्थ माने जन्म के साथ ही, बात पर जोड़ दिया इसे एलांग विथ का प्रयोग हो गया। मनुष्य अपनी भूख भी साथ लेकर आता है, तो इसके अंग्रेजी हो गया एलांग विथ बर्थ के बाद कामा लगा देंगे। मैन, मनुष्य की अंग्रेजी, man also brings his hunger with him, man also brings माने मनुष्य लाता भी है, क्या लाता है, हिज हंगर, अपनी भूख को, विथ हिम माने अपने साथ, साथ का मतलब अपने साथ, मैन आल, ठीक है, तो along with the birth, along with birth जन्म के साथ ही मनुष्य अपनी भूख भी साथ लेकर आता है। Man also brings his hunger with him, इसकी अंग्रेजी होगी। अगला, भूख किसी भी व्यक्ति के जीवित रहने का प्रमाण है, तो हंगर माने भूख होता है, hunger is the proof, proof माने प्रमाण, ऑफ सर्वाइवल, सर्वाइवल माने होता है जीवित रहना, S U R V I V A L, hunger is the proof of survival of any person, किसी भी व्यक्ति ऑफ एनी पर्सन का दो या any one, hunger is the proof of survival of any person या एनी मैन लिखे तब भी चल जाएगा, या एनी वन लिख देंगे तब भी चल जाएगा। लेकिन यह भूख हवस का रूप लेने लगे, यह भूख हवस का रूप लेने लगे तो चिंता का कारण बन जाती है। हवस का रूप लेने लगे मतलब अगर मान लीजिए हवस का रूप लेने लगे, ठीक बता रहे हैं, लेकिन कहेंगे जी बट हो जाएगा, या वो मतलब यहाँ तो है ना, तो के लिए तो भाई उसके पहले व्हेन या इफ आना जरूरी है, तो इसलिए अब समय की बात की जाए तो व्हेन लगा देंगे। बट व्हेन दिस हंगर, ठीक है, starts taking the form of lust, माने स्टार्ट्स टेकिंग माने तो लेने लगे, क्या लेने लगे, the form of lust, lust माने होता है हवस या लालसा, ये हवस होता है, ठीक है, या लालसा भी होता है। इसकी अंग्रेजी बट, लेकिन यह भूख हवस का रूप लेने लगे तो कहने मतलब लेकिन जब यह रूप जो है हवस का रूप, लेकिन जब यह भूख जो है हवस का रूप लेना शुरू कर देती है तब, ऐसे भी कह सकते हैं इसको। मैं यही हिंदी आप दूसरे हिसाब से कहने का प्रयास करिए अगर सही ढंग से नहीं ट्रांसलेशन कर पा रहे, यही तो ट्रिक है। तो लेकिन यह भूख, इसका भाव समझ के ट्रांसलेशन किया जाता है ना, शब्द टू शब्द लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन जब यह भूख हवस का रूप लेने लगे, इसकी अंग्रेजी होगी बट व्हेन दिस हंगर, ठीक है, starts taking the form of lust, ठीक है, तो इस तरह से हो जाएगा, समझ गए ना। तो उसके बाद तो के लिए कामा लगा देंगे हम, तो के लिए क्या कामा लगा देंगे, कामा लगा भी है तो लिखा भी गया है तो इसलिए दिन भी लिख सकते हैं, लेकिन नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो जाएगा इस तरह से।
But when this hunger starts taking the form of lust, comma कर दीजिए। तो के लिए अगर लिखना चाहे तो देन लिख भी सकते हो, नहीं बात पर जोर देने के लिए लिख सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, केवल कामा से काम चले। चिंता का कारण बनने लगती है, ठीक है। तो चिंता का कारण बनने मतलब यह चिंता का कारण बनने लगती है, मतलब यह भूख जो है चिंता का कारण बनने, तो इसलिए सब्जेक्ट तो भाई लिखना ही पड़ेगा, बिना सब्जेक्ट लिखे वर्ब लिख नहीं सकते, इट हो जाएगा इसलिए। It becomes, it becomes a cause of worry, a cause of worry, worry माने चिंता, W O double R Y, चिंता का कारण बनने लगती है, मतलब यह चिंता का कारण हो जाती है, ठीक है। बनना में एक नहीं लगेगा यहाँ, यहाँ होने से मतलब है। तो it becomes the cause of worry. किसी की बेइंतहा लालच, इसकी अंग्रेजी हो गया वंस, माने किसी की मतलब वंस माने वन माने कोई भी व्यक्ति होगा, इंडिफिनिट रहता है तो पता नहीं रहता तो वन हम लगा देते हैं। वंस एक्सेसिव, ठीक है, E X C E double S I V, excessive greed, greed माने होता है लालच, इम्तहा ला, बेइंतहा लालच मतलब अत्यधिक लालच, एक्सेसिव ग्रीड बहुत ज़्यादा, एक्सेस माने कहते हैं बहुत ज़्यादा ही हो गया लालच, ये बेइंतहा लालच कहते हैं। Excess of everything is bad सुने होंगे आप, इसलिए वंस एक्सेसिव ग्रीड माने व्यक्ति की, की इंतहा मतलब बेइंतहा लालच या किसी की इंतहा लालच, बेइंतहा लालच दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है। तो इसके अंग्रेजी हो गया जब बी, ठीक है, बीकम्स माने बन जाने मतलब हो जाना, किसी की मुसीबत दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है मतलब दूसरे की मुसीबत का कारण हो जाती है, इसको ऐसे भी हिंदी कह सकते हैं। तो इसलिए हो जाएगा becomes the cause of others trouble, ठीक है, ट्रबल माने होता मुसीबत, दूसरे की मुसीबत का सबब बन जाती है मतलब बीकम्स द कॉज ऑफ, ठीक है, अदर, अदर एपोस्ट्रोफी अदर्स और ट्रबल, दूसरे की, अ, मुसीबत का सबब बन जाती है, ठीक है। सबब माने यहाँ कारण से मतलब है, कारण, कॉज, बिकम्स द कॉज माने सबब बन जाती है या सबब हो जाती है, कारण हो जाती है, बात एक ही चीज़ है। अगला है दूस-, भूख और भूखमरी असमानता के सूचक हैं। भूख माने हंगर एंड भूखमरी माने होता है स्टारवेशन, हंगर एंड स्टारवेशन, भूख और भूखमरी, ठीक है, आर हैं, क्या हैं, सूचक माने होता है indication, I N D I C A T I N, indication of, हाँ, असमानता, असमानता का मतलब इनइक्वलिटी, आई एन लिख के इक्वलिटी जोड़ दिया, E Q U A L I T Y, ठीक है। इस तरह से भूख और भूखमरी अमस-, असमानता के सूचक है, माने hunger and starvation are the indications of inequality. Indications का दो या इंडिकेटर्स कह सकते हो, इंडिकेटर्स माने भी सूचक होता है, इंडिकेट करने वाला, इसलिए आप इंडिकेटर्स भी लिख सकते हो, indicators of inequality. I hope समझ में आ गया होगा ग्रामर पोर्शन। चलिए लिटरेचर पोर्शन में भी देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आए फटाफट।
देखिए लिटरेचर में सातवां क्वेश्चन आया है, पहले चालीस वर्ड में लिखना है, दो क्वेश्चन साठ रहेंगे, दोनों में देखिए ऑप्शन रहेंगे। पहला है why did the peddler consider the world as a rat trap. फेरी वाला जो था या घुमक्कड़ व्यक्ति जो था वो क्यों चूहादानी को एक संसार के रूप में मानता था? कंसिडर माने मानना या विचार करना। उसके हिसाब से चूहादानी एक केस क्या है, संसार है, और हम लोग उसके क्या हैं, चूहे हैं उस संसार के, व्यक्ति उसके चूहे हैं। क्यों मानता था? व्हाट डिड या फिर what did M Hamel say about language and its importance, भाषा और उसके महत्व के बारे में एम हैमल ने क्या कहा, ये तो इसके बारे में आप लिखिए। अगला क्वेश्चन है why did children in Seemapuri stay barefoot, Seemapuri में बच्चे क्यों नंगे पांव ही वहाँ पर ठहरे हुए थे? या फिर what are the hazards of working in the glass bangle industry, चूड़ी बनाने की उद्योग धंधे में काम करने के क्या खतरे हैं। देखिए इन सभी क्वेश्चन को मैं आंसर इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसका मैं वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप नहीं देखे हैं सर्च करके आप जरूर देख लीजिए। और राजू प्रकाशन की किताब से ही ये क्वेश्चन सीधे सीधे आए हैं, तो राजू प्रकाशन की किताब के सारे क्वेश्चन मैं आप, आपको जो अपलोड कर दिया हूँ। One answer any one of the following in about eighty words, किसी एक का प्रश्न जो है का उत्तर जो है अस्सी वर्ड में लिखना है। तो यहाँ दो क्वेश्चन दिए, दोनों में से एक आपको लिखना है अस्सी वर्ड में, और इसके पहले देखिए दो दो क्वेश्चन दिए थे, तो एक एक का आपको चालीस चालीस वर्ड में लिखना था। ये लॉन्ग क्वेश्चन है सात नंबर का। देखिए पहला क्वेश्चन है how did Douglas succeed in overcoming his fear of water. Douglas पानी के में के ऊपर अपने भय पर विजय प्राप्त करने में सफल कैसे हुए? या फिर what made the peddler ultimately change his ways, फेरी वाले से क्या उसका तरीके जो है अंत में क्या बदलवा दिया, क्या मतलब क्या उनको अपना तरीके बदलने के लिए मजबूर कर दिया अंत में, अल्टीमेटली मैंने आखिरकार आखिरकार क्यों अपने तरीके को बदल दिया, मतलब वो चोरी करने वाला था तो फिर ये अच्छे इंसान कैसे बन गया। ये सब आप कहानी पढ़े होंगे, आपको इस तरह से उसमें से लिखना है। बाकी वीडियो भी अपलोड है चैनल पे, देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, ये आपका जो है देखिए स्टैंजा से आया है, तीन दो क्वेश्चन, दो दो नंबर का तीन क्वेश्चन आएगा। यहाँ far from the gusty waves these children slum children's faces, ये पहला स्टैंजा है the elementary elementary school in classroom in slum. इसके भी मतलब मैं आपको वीडियो बनाया हूँ, पढ़ाया भी हूँ और इसके क्वेश्चन आंसर भी कराया हूँ, चैनल पे अपलोडेड है, आप वहाँ से देख लेंगे। पहला क्वेश्चन था who are far far from gusty waves, ठीक है, झोंकेदार लहरों से दूर, बहुत दूर कौन है। What does the poet mean by the tall girl with her weight down head, लंबी लड़की अपने सिर को झुकाए हुए बैठी है, इसके कवि के क्या मतलब है। या how are the eyes of paper seeming boys, कागज़ की तरह पतला दिखने वाले लड़के की आंखें कैसे हैं। तो इन सभी का आंसर जो है इसी पैराग्राफ में आपको पढ़ेंगे, स्टैंजा मिल जाएगा और मैं इसकी वीडियो भी अपलोड किया, आप जरूर देख लेंगे। ऑल स्टैंजा क्वेश्चंस ऑफ, ठीक है, an elementary school classroom in slum by Ramesh sir search करेंगे तो आ जाएगा। चैनल को जरूर विजिट कर लीजिए, प्रोज पोएट्री के नाम से प्लेलिस्ट है, प्रोज पोएट्री क्लास बारह और ग्रामर क्लास बारह, ये एक्सीलेंट ग्रामर है आपके ग्यारह बारह दोनों के लिए कॉमन।
उसको जरूर देख लीजिए। यहाँ सेंट्रल आइडिया देखिए, तीन सेंट्रल आइडिया का नाम दिया, a thing of beauty, my mother at sixty six, keeping quiet, तीनों की सेंट्रल आइडिया की मैं वीडियो अपलोड किया हूँ, तो किसी एक को ही आपको लिखना है, आप ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपको नहीं पता है। आगे देखिए लांग लास्ट क्वेश्चन जो आया है चालीस वर्ड में पहले लिखने के लिए दो क्वेश्चन आपका आया है सप्लीमेंट्री से। पहला क्वेश्चन मैं पढ़ दे रहा हूँ, what was the astrologer's prediction, ज्योतिषी की क्या भविष्यवाणी थी about the tiger king's death का, टाइगर किंग की मौत के बारे में। या फिर what was the third level, where was, what was the third, third level क्या था, वेयर वाज इट सिचुएटेड, या कहाँ पर स्थित था। ये सारे क्वेश्चंस जो है देखिए सेम टू सेम आपको राजू प्रकाशन से आए हैं कि, और मतलब इसकी मैं वीडियो भी अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। थोड़ा सा पेज कम साफ दिखाई पड़ रहा होगा, हो सकता है, तो आप उसको एडजस्ट कर लें, इसलिए मैं पढ़ दे रहा हूँ, क्योंकि ये मैं दूसरे स्टूडेंट्स से पेपर मंगवाया हूँ दूसरे ज़िले का, तो जैसे वो भेजा है जितना उसके मोबाइल से उतना ही जो है साफ ये है। अगला है what had some Sam written in his letter to Charlie, Sam अपने चार्ली के लिए अपने पत्र में क्या लिखा था, ये थर्ड लेवल से आया है। या फिर how did doctor Sadao operate the white man, doctor Sadao जो है गोरे आदमी का जो है ऑपरेट माने ऑपरेशन करना कैसे किए थे, उसको ऑपरेट कैसे किया था। तो सप्ली ये सप्लीमेंट्री से है। तो अब लास्ट क्वेश्चन जो है सप्लीमेंट्री से ही लॉन्ग है, दो क्वेश्चन दिए हैं। पहला था who was the tiger king, tiger king कौन था, वा-, why was he named the as the tiger king, उसका टाइगर किंग के रूप में नाम क्यों पड़ा, यो टाइगर किंग के नाम से क्यों जाना जाने लगा। ये पार्ट है द टाइगर किंग, दूसरा पार्ट है, इसे लिया गया। अगल, अगला है what did Jack insist that, why did Jack insist that, Jack क्यों जोर देकर कहता था कि इट वाज द विजार्ड, कि यह जादूगर है, दैट हिट एंड नॉट, ठीक है, ही जिसने हिट माने मारा, एंड नॉट द मदर, और माँ नहीं। मतलब जैक क्यों इस बात पर जोर देकर कहती कि जादूगर ही तो है जिसने मारा, ना कि माँ ने मारा। ये भी शुड विजार्ड हिट मॉमी से, should should wizard hit mommy, ये इस पार्ट से लिया गया है। तो आई होप समझ में आ गया होगा। तो इनमें से किसी एक को आंसर लिखना है। और ऐसे ही यूजफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, घंटे दबा लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हाई स्कूल इंटर के अलावा कंप्यूटेशनल ग्रामर और वर्ड पावर सब कुछ आपको मिलेगा। आप चाहे जिस क्लास में हैं या जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, इंग्लिश आपके लिए बेनिफिशियल होगा, इंग्लिश ग्रामर और वर्ड पावर आपको काम आएगा, तो इसलिए आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो जो आप नहीं देखे हैं तो सभी पेपर को मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, ज़रूर देख लेना। Thanks for watching video.